हेलो दोस्तों मेरा परिवार खुश होगा और स्वस्त होगा आज की होम रेमिडी बहुत खास होने वाली है कि आपकी नसे कमजोर हैं नसों में दर्द रहता है नसों में ब्लॉकेज हो रही है साइटिका पेंच से आप जूज रहे हो उठने बैटने में बहुत तकलीफ होती ह शड़िया चड़ने में तकलिफ हो रही है चलते होई पैरों की नसें खिच जाती है या नसें खिची-खिची है खिचाव रहता है पैरों में हॉम रेमेडी बहुत खास है दोस्तों आप वीडियो को फुल वाच कीजिएगा तभी आपको पता चलेगा कि इस होम रेमेडी में क्या खास है तो ये एक पेड़ की डंडियां हैं किस पेड़ की हैं वीडियो के आगे या फिर बीच में बताऊंगी वीडियो को स्किप करके नहीं फुल वाच कीजिए एक एक बात को ध्यान से सुनिए गुटनों की जो कट कट की अवाज थी बिल्कुल खतम हो जाएगी हातों की जुन जुना हट होती है हातों की नसे जुन जुनी सी देती हैं कभी कभी स्ट्रेस होता है हमारा दिमाग भी कभी कभी सुन हो जाता है डाइब पतीले में डाल के इस तरीके से कूटना है मिक्सी में हमें नहीं पीछना है इसमें लार जैसी बनती है यह देखे यह जो फ्लूड खतम हो गया था हमारे घुटों में दोस्तों पहले तो यह जान लीजे कभी भी घृष खतम नहीं होती है सिर्फ सूख जाती है तो हां इससे जो ग्रेज थी फिर से बनने लगेगी जो घुटनों से कट कट की आवाज आ रही थी वह भी खतम हो जाएगी तो इस तरीके से इसे कूट लें आप एक व्यक्ति के लिए बना रही हूं तो मैं इसमें डालूंगी डेड़ ग्लास पानी एक व्यक्ति के लिए डेड़ ग्ला बहुत ज़्यादा माइनस में चला जाता है तो ऐसी प्राब्लम अक्सल पैदा होती है हमारे शरीर में जब बैट कॉलेस्ट्रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है गुट कॉलेस्ट्रोल कम हो जाता है तो हमारे शरीर में बहुत सारी बिमारियां जरम ले लेती हैं दोस् या कमजोर नसे थी इससे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे कम से कम इसे 20 दिन फॉलो कीजेगा आदा चमज में पाउडर डाल रही हूं किस चीज का पाउडर है दोस्तों इतना इफेक्टिव है ये जो नसे ब्लॉक हो गई थी आपको जोडों का दर्धा अर्थ्राइटिस थी इससे आपकी समस्या बिल्कुल खतम होने वाली है कम से कम इसे 20-25 दिन फॉलो कीजेगा हमारी जो चोडों की दर्ध की प्रावलम थी सूजन की वह भी इससे खतम हो जाएगी तो हमें इसको धीरे-धीरे करके पकाना है तो आप देख रहे हैं कि इसकी कॉंटिटी आदी से क झेली ठीक हो जायगे हमें हमारा भी भी थे रहता था या फिर हमें बहुत जड़ाबरी थी इससे डाबरी जादी से कवह फुटी you के दूवर हो जाएगी काड़ बिल्कुर Reedy है वह जादा ठंडा नहीं करना है इसको हमें पीना है हल्का गुनगुना आपको पेन किलर की जुरत नहीं पड़ेगी जब आपर इसी काडियों की जरुत पड़ेगी चब आप इस काड़े का अच्छे सेवन डेली करे This इससे आपको पहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे जो बच्चा हुआ था इसमें एक ग्लास पानी डालें और फिर से इसे काड़ा बना लें फिर से रेडी हो जाएगा इसे आपको फैंकना नहीं है लेना कैसे है जिनको डाइबेटीज है दोस्तो गुड नहीं लेना है जिनक समय से पेट की समस्या चली आ रही है आपकी पेट में अलसर हो गया है पेट में बहुत जादा जलन होती है खटी डगारे आती है वो सब इससे बिल्कुल कवर हो जाएगी आप इसको कम से कम 20-25 दिन कंटिन्यू कीचेगा रिजल्ट आपकी आँखों के सामने होगा दोस्तो तो आज मैं नसो के लिए एक नेक्स रेमेडी भी लेके आई हूँ जो वो भी बहुत पावरफुल है तो ये एक काड़ा है जो हमारी वेरिकॉंस वेंज की समस्या थी या नसे ब्लॉक हो रही थी पेट कॉलिस्टरॉल बहुत जादा बढ़ा हुआ है बोडी में वाद, पि उपने कमचोर हो जाते हैं तो हमें लेनी हैं दस से बारा काली मिर्च, साबूत काली मिर्च लेनी है पावडर का यूज नहीं करना है दोस्तों तो मैं इसमें ले रही हूँ तीन लॉंग कॉंटिटी आपकी आखों के सामने में बता रही हूँ इससे बैट कॉलिस्टरॉल खतम हो जाएगा दोस्तों गुट कॉलेस्टॉल बनेगा दो इलाइची ले रही हूं एक व्यक्ति के लिए बना रही हूं तो कॉंटिटी आपके सामने हैं इन सबको हम तोड लेंगे इस तरीके से मिक्सी वगरा में इसका पाउडर बना के ना रखें क्यूंकि इसको इस तरी हमने इसको अच्छी से तोड लिया है तो गेस के ऊपर मैंने इसे रख दिया है अब हम इसमें डाल रहे हैं एक ग्लास पानी लो मीडियम पे धिरे धिरे पकाना हैं जो चीज़े डालेंगे तो धिरे-धिरे करके काडा बनाना हैं जो चीज़े बनती हैं दोस्तों वह बिलक काड़ बिल्कुर रेडी है गैस की फिलेम को ओफ कर देते हैं। हलका गुन गुन हमें इसको पीना है। ठंड़ा नहीं पीना है। आप इसे हफ़ते में चार दिन ले सकते हैं। कर दोंकुर किया था को जाएक। बहुत जाएगा 14 छकूद डाल के आप इसे दुबारा रेडी कर सकते हैं बहुत इफेक्टिव है ये दोस्तों इसे स्किन ग्लो करती है हमारी स्किन बहुत डल हो जाती है वो सारी समस्य इसे खतम हो जाएगी पेट की कोई बिमारी लंबे समय से चलिया रही थी वो भी ठीक हो जाएगी बेट कॉलेस disguise कि जायेगा दोस्तों जो मैं ने पहली रेमीडी में जो डंडियां ले थी वो ती अपनीयो ho सका है तो फिल्च फ। झार सकते गलेफ stackbird तो जो मैं निए पाउडर का यूज को किया था दोस्तों वह बॉडर था अरजू डंडे की चाल का पाउडर अगर आपको चाल मिल जाए तो बहुत अच्छा है ना मिले तो आप पाउडर का यूज़ कर सकते हैं वेरी कौन्स वेंस की समस्य बिलकुल खतम हो जाएगी टुन 20-25 दुनों में इसको आप डेली से फॉलो कीज़ेगा तभी आपको रिजल बहुत अच्छा मिलेगा जो प्रेगनेंट लेडी ह या फिर जो मम शिशू को दूद पिलाती हैं दोस्तों वो इसका सेवन ना करें वीडियो अच्छी लगी हो तो जादा स्यादा शेयर करें मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब पर